हलो दोस्तो स्वागत आपका हमारे चैनल यूपी एक्जाम क्रिजर में दोस्तो आज के वीडियो में हम 30 सितंबर से समंधित उत्तर प्रदेश के सभी एक्जाम के लिए most important current affair के questions को discuss करेंगे और हरे questions related आपको fact भी बताएंगे और वीडियो के अंते में हम आपसे question भी पूछेंगे जिसका जवाब आपको comment box में देना है और अगर आपको इसकी PDF डाउनलोड करनी है तो इसकी PDF आप हमारे टेलिग्राम गुरुप से डाउनलोड कर सकती है टेलिग्राम गुरुप की लिंक आपको वीडियो के description में मिल जाएगी तो चलिए शुरू करते हैं आज का सेजन शुरू करने से पहले हम कल के questions का revision करेंगी कल का पहला question है भारत में निर्माणा दिन दुनिया की सबसे लंबी gas pipeline उतरप्रदेश के कितने जिलों से गुजरेगी इसका जो correct answer है मोह option number B 18 जिलों से अगला question है हाली में जारी National Crime Record Bureau की रिपोर्ट के अनुसार देश में महिलाओं पर अपराद के मामले में लखनव किस इस्थान पर रहा इसका जो correct answer है मोह option number C चौथे इस्थान पर और दोस्तो उतरप्रदेश करेंट अफिर की लास्ट 8 मन्त की अगर आपको PDF डाउनलोड करनी है तो उसकी लिंक आपको वीडियो के description में मिल जाएगी तो वहाँ से आप इस PDF को डाउनलोड कर सकते हैं इस PDF में हमने जनवरी से लेकर के अगस्त 2020 तक उतरप्रदेश करेंट अफिर के सभी important questions को विस्तार पूरवक बताया है और दोस्तो इसके अलावा अगर आपको अगस्त मन्त की उतरप्रदेश करेंट अफिर की PDF डाउनलोड करनी है तो उसकी लिंक भी आपको वीडियो के description में मिल जाएगी तो वहां से आप अगस्त मन्त और उतरप्रदेश करेंट अफिर लास्ट एट मन्त की PDF डाउनलोड कर सकते हैं और दोस्तो डाउनलोड करने में अगर कोई भी problem होती है तो side पर आपको WhatsApp नंबर और email मिल जाएगा जिस पर आप contact कर सकते हैं अगला कुश्यान है सितंबर 2021 में राष्ट्रिय के अड़ेट कूर NCC के महाने देशक के रूप में किसी नियुक्त किया गया है इसका जो correct answer है वो है option number A गुर बीरपाल सिंग को अगला कुश्यान है इंगलेंड के निम्न मैंसे किस all-rounder किरकेटर ने टेस्ट किरकेट से सन्यास लेने की घोश्ला की है इसका जो correct answer है मोही option number B मोहिन अली अगला कुश्यान है हाली में भारतिया वनस्पती सर्विक्षन Botanical Survey of India ने अपने नए प्रकासन Plant Discovery 2020 में देशकी वनस्पतियों में कितनी नई प्रजातियां जोड़ी है इसका जो correct answer है वो है option number B 260 अगला कुश्यान है निम्न मैंसे कौन सा राज्य पुरुस जूनियर होकी बिस्व कप की मेजबानी करने वाला है इसका जो correct answer है वो है option number D Odisha अगला कुश्यान है भारत का सबसे बड़ा पामेटम कहां इस्थापित किया गया तो ये इस्थापित किया गया है उत्तरा खंड में यानि option number A हाँ पर correct होगा अगला कुश्यान है निम्न कित मैंसे कौन सा railway station पूरी तरह से सौर उर्जा से संचालित होने वाला पहला railway station बन गया है इसका जो correct answer है वो है option number C चेननाई Central railway station अगला कुश्यान है सितंबर 2021 मैं निम्न कित मैं से कौन सा देश संयुक्त अरब अमीरात के दूसरे सबसे बड़े व्यापारिक भागिदार के रूप में उभरा है इसका जो correct answer है वो है option number B अब दोस्तों शुरू करते हैं आज का सिसन आज का पहला कुश्यान है उत्तर प्रदेश के पूर्वांचल में सोलर एनरजी से चलने वाले छोटे cold storage इस्थापित किये जाएंगे cold storage का नाम क्या है इसका जो correct answer है वो है option number A पूसा sun phrase उत्तर प्रदेश के पूर्वांचल छेत्र के किसानों को बहुत जल्द बड़ी सोगात मिलने वाली है क्रसी और प्रसंस्क्रत खाद्य निर्यात उत्पाद विकास प्राधिकरा एपीडा को इंडियान एग्रिकल्चर रिसर्च इंस्टिटिव पूसा ने सोलर एनरजी से चलने वाले छोटे कोल्ड इस्टोरेज की पूरी सरंकला बनाने के तैयारी कर रहे है इसका खर्च बहुत कम होगा और छोटे किसानों के लिए बहुत फायदे मन सावित हो सकता है घर पर लगाए जाने वाले इस कोल्ड इस्टोरेज का नाम पूसा फार्म सन फिरेज है तो दोस्तों यहाँ पर आपको ध्यान रखना है कि उत्तर प्रदेश के पूरवांचल में किसानों को जो है एक बहुत बड़ी सौगात मिलने वाली है अब दोस्तों उत्तर प्रदेश के पूरवांचल छेतर के जो किसान है उनके साथ एक बहुत बड़ी समस्या रहती थी समस्या यह थी कि जो किसान है वो अपनी फसलों की पैदावार तो काफी अच्छे से करते थी लेकिन उनकी फसलों को पूरी तरह से कोल्ड इस्टोरेज में रखने के लिए व्यवस्ता नहीं थी और जो भी कोल्ड इस्टोरेज थे तो उन्हें जो है किसान किराय पर लेते थे और कई बार तो ऐसा होता था कि किसान की जो फसल है उसकी पैदावार इतनी ज्यादा हो जाती थी कि किसी भी तरह का cold storage उन्हें उपलब्द नहीं हो पाता था और जो भी cold storage कराय पर मिलते थे तो उन्हें जो है काफी ज्यादा उसके लिए पैसे देने पड़ते थे यानि किराय पर जो है वो काफी ज्यादा महगे उपलब्द हो पाते थे लेकिन अब जो है किसानों को इस समस्या से जल्द ही निजाद मिलेगी क्योंकि ये जो cold storage बनाए गई है ये solar energy से चलने वाले होंगे और दोस्तों ये जो solar energy से चलने वाले cold storage होंगे इनको घर पर भी आसानी से लगाए जा सकेगा क्योंकि इनका जो खर्च है वो काफी ज़्यादा कम है तो दोस्तों आपको ध्यान रखना है कि उत्तरप्रदेश में पूर्वांचल छित्र में जो ये छोटे cold storage इस्तापित किये जाएंगे ये काफी ज़्यादा चर्चाम है तो आपको ध्यान रखना है कि इनका नाम जो हो क्या रखा गया है पूसा फार्म सन फ्रिज इन cold storage का नाम रखा गया है अगला कुश्यन है हाली में किस राजे सरकार ने निर्भाया एक पहल अभ्यान का सुभारम किया इसका जो correct answer है वो है option बर्भी उत्तर प्रदेश ने मुख्यमंत्री योगी आदित्तिनाथ ने लखनों में मिसंसक्ती चरण तीन के तहट निर्भाया एक पहल अभ्यान की सुरुआत की प्रदेश के हर जिले में एक एक हजार महिलाओं को उध्यमी बनाने के लिए मिसंद के तीसरे चरण में निर्भाया एक पहल अभ्यान चलाया जाएगा तो दोस्तों आपको ध्यान रखना है कि मुख्यमंत्री योगी आदित्तिनाथ ने मिसंसक्ती के तीसरे चरण में निर्भाया एक पहल अभ्यान की शुरुआत की है और इसका उद्देश क्या होगा तो प्रदेश के हर जिले में एक एक हजार महिलाओं को उध्यमी बनाने के लिए ये जो अभ्यान है वो शुरू किया गया है अगला कुश्यान है विश्व हिर्दय दिवस हर वर्स कब मनाया जाता है इसका जो करेक्ट आंसर है और सी 29 सितंबर को मनाया जाता है वर्ल हार्ट फेडरेशन के अनुसार यह दिन महत्यपूर है क्योंकि हिर्दय रोग दुनिया भर में लोगों का मौत का सबसे बड़ा कारण बन गया है जिसक इस अपना 1999 में वर्ल हार्ट फेडरेशन डवलू एचेफ ने विश्व स्वास्त संग्ठन के सहयोग से की थी 2021 की थीम क्या रही तो आपको ध्यान रखना है कि विश्व हिर्दय दिवस 2021 की थीम रही है यूज हार्ट टू कनेक्ट यह 2021 की थीम रही है तो दोस्तों आपको चीज से ध्यान रखना है कि हर साल 29 सितंबर को विश्व हिर्दय दिवस मनाया जाता है अगला कुश्यान है विश्व रेवीज दिवस कब मनाया गया इसका जो करेक्ट आंसर है वो है अप्शन बर बी 28 सितंबर 28 सितंबर को मनुस्य और जानवरों पर रेवीज की 2021 की विश्व रेवीज दिवस की थेम रखी गए यहाई दिवस फ्रांसीसी रसायनग और सुक्ष्म जीरवेग्यानी लुई पाशर की पूनेतिति या पूनेतिति की रूप में जो है मनाया जाता है जिन्होंने पहले रेवीज वैक्सीन की खोज की इस वर्ष विश्व रे वरों पर रेवीज के प्रभाव के बारे में जागरुकता फैलाना इसका उदेश्य होता है तो विश्व रेवीज दिवस 2021 की थेम आपको अच्छे से ध्यान रखनी है रेवीज facts not fear 2021 की थेम रही और दोस्तों यह जो दिवस है यह पहली बार कब मनाय गया था तो ध्यान र रेवीज कंट्रोल द्वारा की गई थी यानि स्थापना 2006 में की गई थी और पहली बार यह मनाय गया था 2007 में अब जोस्तों यह जो विश्व रेवीज दिवस है यह विज्ञानिक लुई पास्चर की पुनियतिती पर मनाय जाता है तो लुई पास्चर कौन थे तो इनके बारे में थोड़ा जानते हैं तो लुई पास्चर एक फ्रांसी सी चिकिस साविद और वैग्यानिक थी जिन्होंने अपनी वैग्यानिकों खोजों के द्वारा बीमारी के दोरान घाव उत्पन की स्थिती में जो असहनी पीड़ा होती है उससे मुक्ति दिलाकर एक बड़ जानते हैं कब हुआ था तो हापको ध्यान रखना है 27 दिसंबर 1822 को कब हुआ था 27 दिसंबर 1822 को इनका जन्व जो हैं फ्रांस में हुआ था तो आपको ध्यान रखना है 27 दिसंबर 1822 को फ्रांस में इनका जन हुआ था और इनकी मृत्तिव कब हुई थी तो 28 सितंबर 1895 को जो लुई पास्चर वैज्ञानिक थे इनकी मृत्तिव हुई थी और इनहीं की पुनितिती पर ये दिवस मनाय जाता है अगला कुश्यान है किस ने सबसे तेज सोलो साइकलिंग का गिनीज वर्ल्ट रिकॉर्ड बनाया इसका जो करेक्ट आंसर है वो है उप्स नूबर 1 स्रीपध सृरी राम और यहाँ पर आप एमेज में देख सकते हैं यह स्रीपध सृरी राम जिन्होंने सूलो साइकलिंग का रिकॉर्ड बनाया भारतिय सेना के अधिकारी लेटिन एंड करनल स्रीपद स्री राम ने ले से मनाली की 432 किलोमीटर की दूरी 34 गंटे 54 मिनट में तै करके सबसे तेज सोलो साइकलिंग पुरुस का गिनीज वर्ल रिकॉर्ड बनाया उन्होंने 25 सितंबर को सुभा चार वजी लगदाख के ले से साइकल यात्रा सुरू की रेज की कुल दूरी 432 किलोमीटर जबकी उचाई लगबग 8000 मीटर थी उन्होंने कठिन मौसम इस्तिती में 5 प्रमुक तर्रों को पार करते हुए 34 गंटे 54 मिनट में सफलता पूर्वक यात्रा पूरी की तो दोस्तों आपको ध्यान रखना है कि सोलो साइकलिंग पुरुस का गिनीज वर्ल रिकॉर्ड जो अभी हाली में किसने बनाया है तो भारतिय सिना के अधिकारी लेफ्टिनेंट करनल स्रीपद स्रीराम ने ये जो रिकॉर्ड है वो बनाया है और इन्होंने 472 किलोमेटर की दूरी जो है वो साइकल से 34 गंटे 54 मिनट में पूरी की है अगला कुश्यन है किस राज ने मुख्यमंतरी बागवानी बीमा योजना सुरू की है इसका जो करेक्ट आंसर है वो है उप्सिन मुर सी हर्याणा ने हर्याणा की मुख्यमंतरी मनोहर लाल खटर ने 25 सितमर को मुख्यमंतरी बागवानी बीमा योजना लौंच की उन्होंने चंडीगड में आयोजित राज इस्तरिय कारिकरम के दोरान किसानों को फाइदा पहुँचाने के उद्यसे से इस बीमा योजना को लॉंच किया है तो दोस्ता आपको ध्यान रखना है कि मुख्यमंतरी बागवानी बीमा योजना ये किस राजे से संबंदी थे तो हर्याणा से ये संबंदी थे इसे हर्याणा की मुख्यमंतरी मनुहर लालकटर ने 25 सितंबर को लॉंच किया है अब यहाँ पर हर्याणा की बात है तो ये है मैप में हर्याणा हर्याणा की कैपिटल है चंडीगर, हर्याणा के चीफ मिनेश्टर है मनुहर लालकटर और हर्याणा के गवर्णर है बंदारू दत्ता त्रे और हर्याना में लोग सभा सीटों की संख्या है 10 और राज्य सभा सीटों की संख्या है 5 अगला गुश्यन है किसने देखू मेरी दिल्ली मोबाइल एप्लीकेशन लॉंच किया तो ये लॉंच किया है अरविंद केजरीवाल ने ओप्सन नमबर B यहां पर करेक्ट होगा जानकारी लेकर वहां जा सकते हैं इस एंड्रोइड मोबाइल एप्लीकेशन में खाने पीने की जगह हों पार्कों के बारे में परेटन के महत्वपूर केंद्रों के बारे में बताया गया है तो दोस्तों आपको ध्यान रखना है कि दिल्ली की केजरीवाल सरकार ने लॉंच किया है तो दिल्ली के परेटन को बढ़ावा देने के मकसद से इस एप्लीकेशन को लॉंच किया गया है अगला गुश्यान है सितंबर 2021 में निम्लिखित में से किस मिसाइल का ओडिसा के चांदीपूर में एकीकरत परीच्छन रेंज से सफलता पूरवग आकास मिसाइल के एक नए संस्क्राण आकास प्राइम का सूमवार को साम करीब साड़े चार बजे ओडिसा के चांदीपूर में टेस्ट रेंज से सफलता पूरवग परीच्छन किया गया सुधार के बाद अपने पहले उडान परीच्छन में मिसाइल ने एक मानव रहत हव लक्ष को रोका और उसे नस्ट कर दिया रक्षाम संदान और विकास संग्ठन यानि डियार डियो ने समाचार विगिप्ति में कहा कि मवजूदा आकास प्राली की तुलना में आकास प्राइम बेतर सठीकता के लिए एक स्वधेसी सक्रिय रेडियो फ्रिक्वेंसी सीकर से आकास प्राइम और आकास एंजी दोनों आकास मिसाइल के वेरियंट है जो भारत की पहली स्वधेस निर्मित मेडियम सर्फेस टू एयर मिसाइल है तो आपको ध्यान रखना है कि आकास प्राइम जो मिसाइल है इसका सफलता पूर्वक परीचण कहां पर किया गया है तो इसका जो करेक्ट आंसर है जो है option number D अमेरिका ने समयक दो राज अमेरिका ने रेथियों टेक्नोलोजी इस द्वारा निर्मित एक हाइपरसोनिक हत्यार का सफलता पूर्वक परीचण किया इसने एर बीर्दिंग हाइपरसोनिक हत्यार का परीचण किया जो धोने की गती से पांच गुना तेज गती प्राप्त करने में सक्षम है हाइपरसोनिक हत्यार उपरी वायू मंडल में धोने की गती से पांच गुना अधिक या लगबग 6200 किलोमीटर प्रती गंटे की गती से यात्रा करते हैं तो दोस्तों आप उध्यार रखना है कि सनेक्तुराज अमेरि अमेरिका की कैपिटल क्या है तो ध्यार रखना है वासिंग्टन डीसी सेंगतुराज अमेरिका की कैपिटल है और सेंगतुराज अमेरिका की करेंसी क्या है तो अमेरिकी डॉलर अमेरिका की करेंसी है और अमेरिका की वर्तमान में रस्ट पती कोन है तो ध्यार रखना है जो विधायक डॉक्टर नेमावेन आचारे को गुजरात विधान सभा का सर्व सम्मेती से अध्यक्ष चुन लिया गया। वे गुजरात विधान सभा की पहली महिला अध्यक्ष बनी राजेंदर तिरवेदी के 16 सितंबर को इस्तीफा देने और मुख्यमंतरी भूपेंदर पटे के नित्रत वाले नए राज्यमंतरी मंडल में सामिल होने के बाद अध्यक्ष का बद खाली हो गया था तो दोस्तों आप उध्यान रखता है कि गुजरात विधान सभा की पहली महिला अध्यक्ष जो है वो कौन बन गई है तो यह बनी है भाजपा की वरस्ट विधायक डॉ हमने आपसे पूँचा था तो यह कल के वीडियो को कुश्यन जो हमने आपसे पूचा था वायुसेना का नया उप प्रमुख ने में से किसी नियुक्त किया गया है इसका जो करेक्ट आंसर था और लगबख सभी स्टूडेंट्स ने इसके सही जवाब किये और मैं आपसे हर तो इसका जो भी करेक्ट आंसर है वो आपको कमेंट बॉक्स में बताना है तो दोस्तों अगर आपको आसका वीडियो पसंद आया हूँ तो वीडियो को लाइक करें सेर करें और अगर चैनल पढ़ना है तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें साथी वेल आइकन को भी प्रेस करें ताकि time to time notification आप तक पहुँचता रहे तो मिलते हैं next video में thank you